दिल्ली में अमन गांधी फिल्म प्रोडक्शन के बैनर तले मिस इंडिया कॉन्टिनेंट 2020 का हुआ आगाज।
दिल्ली के करोल बाग स्थित होटल मेट्रो व्यू में मिस इंडिया कॉन्टिनेंट 2021 का अमन गांधी फिल्म प्रोडक्शन के बैनर तले mister, miss, Mrs, miss teen category की प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। Event management Aman Gandhi film production के डायरेक्टर डॉक्टर महेश यादव उर्फ अमन गांधी ने किया। कार्यक्रम के जज डॉक्टर नुपुर, निशा सुब्बा, सुपर्णा दिए मुंबई, आयुष ठाकर रहे, जिन्होंने प्रतियोगियों को विनर घोषित किए, जिसमें हिमाचल प्रदेश की मानवी अरोड़ा इवेंट की मुख्य टाइटल मिस हिमालय अवार्ड की विनर रही। एशिला मुक्तान सिक्किम मिस टीन अखंड भारत 2021 विजेता, miss teen Asia continent super model 2021 Pratisha Das ji Sikkim miss teen India continent 2021 विजेता, मिसेस शबीता और छत्तीसगढ़ रायपुर रिपब्लिक भारत और India glory award winner Suruchi Kumari Bihar Miss India continent second runner up व मिस इंडिया बिहार की winner title Salomi Siliguri Miss Himalaya award 2021 की winner Anju Subba Sikkim Miss Teen Asia title winner Misha Patna Bihar Miss Rising India winner Rashmi Sharma Bilaspur Chhattisgarh India glory award winner Sakshi Khurana Asia super model winner Dheeraj Chaudhary Bihar Mister India continent winner रहे। BCN news के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।
दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के वर्तमान प्रधान मनजिंदर सिंह सिरसा पर गोलक के दुरुपयोग को लेकर दूसरी बार मुकदमे के बाद विपक्षी दलों का हमला तेज हो गया है।
प्रेस को दिए सबूत के अनुसार दूसरी एफआईआर गोलक चोरी और डीएसजीएसएमसी के दान की पैसों के साथ हेराफेरी को लेकर बताई जा रही है, जो कि विपक्षी शिद्दत पार्टी के भूपिंदर सिंह पीआरओ की शिकायत के आधार पर ली गई। जारी दस्तावेजों के अनुसार एक करोड़ से अधिक की राशि को फर्जी कंपनियों के जरिए दुरुपयोग किया गया, जिसके तहत मुकदमा दिल्ली के इकोनॉमिक ऑफेंस विंग के द्वारा किया गया। डीएसजीएमसी प्रमुख मनजिंदर सिंह सिरसा बादल का राइट है, जो कि जमीन हड़पने, चोरी, गुंडागर्दी इत्यादि के लिए प्रसिद्ध है। दूसरी बार मुकदमा दर्ज होना डीएसजीएमसी के इतिहास के ऊपर धब्बा है। कानून के प्रावधान के अनुसार ऐसे अपराधियों को 20 साल तक की सजा मान्य है। पूर्व डीएसजीएमसी प्रधान परमजीत सिंह सरना ने हमलावर होते हुए कहा कि ऐसे कुकृत्यों का सामने आना गुरु के सिद्धांतों के साथ विश्वासघात है। जो लोग गुरु की गोलक को लूटते हैं और संगतों के दशवंत का गबन करते हैं, उनके ऊपर संगत के द्वारा और संगत के मुद्दों को लेकर भी भरोसा नहीं किया जा सकता। इसके साथ ही सरदार सरना ने सभी विपक्षी पार्टियों को बदला को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर पर समर्थन देने से परहेज की भी सलाह दी। BCN news के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।